Hey guys and welcome back to another video with Report with Nature आज की इस वीडियो में हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं जो आपकी सिहत के लिए बहुत जादा लाबदाएक होने वाला है और आपके लिवर के लिए ये एक साथी होने वाला है, सही योगी होने वाला है क्योंकि ये आपके लिवर हेल्थ के लिए बहुत जादा इंपॉर्टन होता है साथी साथ ये आपके ब्लड क्यो पुरिफाय करने में बोन की हेल्थ में आँखों की विजन के लिए काफी बहतरीन होम रेमिडी है और इसका अगर आप इस्तमाल अपनी रोज मर्रा की जिन्दगी में करते हैं आपके शरीर में कुछ नाच्रल चेंजिस आ रहे हैं क्योंकि आज हम बात करने वाले हैं ब्लाक रेजिन्स के बारे में ब्लाक रेजिन्स हमारे शरीर में डिटॉक्सिफिकेशन में काफी ज़्यादा काम आता है और साथी साथ ये हमारे ब्लड को पिरिफाई करने के लिए काफी ज़्यादा बहतरीन होता है क्योंकि हमारे शरीर में से टॉक्सिंस को मूव आउट कर देता है और हमारे शरीड को detoxify करता है इसलिए ये हमारे liver की health के लिए काफी ज़्यादा beneficial होता है क्योंकि liver का काम होता है हमारे शरीड को detoxify करना और black raisins के अंदर पाए जाने वाले बहतरीन antioxidants, minerals, vitamins ये काफी मदद करते हैं हमारे शरीड को detoxify करने के लिए तो पहले हम बात कर लेते हैं इसके benefits के बारे में उसके बाद मैं आपको एक ऐसी home remedy बताऊंगा जिसका 7 अगर आप 3-4 दिन करेंगे तो आपके शरीड में detoxification process जो है वो start हो जाएगा तो आपको liver detoxify होता है साथी साथ आपकी heart health increase हो जाती है acidity जो आपके शरीड में बनती है वो कम हो जाती है blood का purification होना start हो जाता है metabolism को भी increase करता है आपके natural तरीके से आपके colon को cleanse करने का काम करता है और इसमें होते हैं बहुत सारे antioxidants तो इन सारे benefits से भरा हुआ है ये काली किशमिश जो आपके black raisins है ये आसानी से आपको market में मिल भी जाते हैं और इनका अगर आप saveन करते हैं तो आपको sugar की tension लेने की जूरत भी नहीं है क्योंकि ये naturally sweetened होते हैं और इनको आप जब consume करते हैं तो आपको sugar भी नहीं होता ये आपके शरीर में diabetes होने के chances भी नहीं होते उसके बाद एक और important चीज़ देखी जाए तो ये weight loss में भी काफी ज़्यादा मदद करते हैं क्योंकि इसके अंदर होते है natural fibers और साथ ही साथ मैंने आपको जैसा बताया कि इसके अंदर होते हैं बहुत सारे antioxidants तो चलिए जानते हैं वो home remedy जिससे आपको बहुत सारे benefit होने वाले है उसके लिए आपको सिरफ दो ingredients की जुरत पड़ेगी simple ingredients है number one you need at least 150 grams यानि 1500 gram आपको काली किश्मिश चाहिए और उसके साथ चाहिए आपको थोड़ा सा पानी और आपकी home remedy होगी तयार इन आसान steps में so here we go जैसे कि मैंने आपको बताया we have a glass of water and हमारे पास है काली किश्मिश जो की हमने bowl में रखी वी है इसके बाद बहुत ये आसान तरीका है इसको बनाने का पानी जो है हमारे पास वो काफी गरम है पानी को पहले थोड़ा सा उबालने उसको एक glass में डालने और उसमें आप एक average एक मुठी भरके आप देख सकते हैं अगर एक मुठी आप इसमें काली किश्मिश आड़ करेंगे अराम से आप इसको आड़ कर दीजे अब जो next process है वो यह है कि इसको आपको overnight soak करना है इसको भिगो के रखना है so that ये पानी जो है वो proper तरीके से infuse हो जाए इस किश्मिश को soak कर ले पानी और ये इसके सारे benefits इस पानी के अंदर आ जाए तो इसको soak करने के बाद next morning आप देखेंगे क्या होता है जैसे कि अब आप देख सकते हैं कि ये overnight soak करने के बाद कुछ इस तरीके के देखेगा और जो भी इसके अंदर के nutrients है वो सारे पानी में आ जाएंगे जैसे कि अगर आप करीब से देखें इसको ध्यान से तो पानी का color बिल्कुल change हो चुका है ये proper तरीके से एक infused drink बन चुकी है और अब करना क्या है बहुत लोग गलती क्या करते हैं कि proper तरीके से soak नहीं करते हैं और ऐसे ही पानी में उबाल लेते हैं और पानी में उबाल के पी लेते हैं proper तरीके से soak करना है अगले दिन सुबे खाली पेट इस पानी का सेवन करना है और इस पानी का सेवन कैसे करना है आपको इस पानी को एक दूसरे ग्लास में ट्रांसफर करना पड़ेगा अगर हम देखें तो जो आपने रेजिंस है उन रेजिंस का इस्तमाल आपको इस पानी में नहीं करना है तो जैसे कि आप सुबह उठते ही first thing in the morning आपको ये पानी पीना है और एक चीज का आपको विशेश ध्यान रखना है कि आप अगर कुछ खाना चाहते हैं तो आपको 20 से 30 मिनट का gap देना पड़ेगा तो इस पानी का हम सेवन करेंगे बहुत ही जादा delicious होने वाला है ये थोड़ा खटा मीठा से इसका स्वाध होगा बहुत ही भैतरीन लगेगा आपको अब आप सोच रहे होंगे कि जो किश्मिश बची है इसका हम क्या करेंगे तो इस किश्मिश को भी आप enjoy कर सकते हैं खा सकते हैं और ये भी बहुत जादा delicious है इसमें भी बहुत सारा fiber होता है नूट्रेंट्स होते हैं तो ये भी आपको बहुत जादा benefit करने वाले हैं और इस drink का आप 3-4 दिन सेवन करो और फरक देखो बहुत ही जादा healthy होना है आपके लिए liver को detoxify करने के लिए तो ये बहुत ही जादा लाजवाब होता है ये आपके liver को completely detoxify कर देता है आपके लिए बहुत जादा beneficial होता है और एक और चीज़ देखी गई है अगर हम थोड़ सा इस चीज का ध्यान करें कि we should cut down on sugars आप जो आप और sugars consume कर रहे हैं उनको थोड़ा सा cut down कर दीजिए क्योंकि जो काली किश्मिश है और किश्मिश है जो raisins होते हैं इनके अंदर natural sugar होता है आप sugars किसी भी तरह के consume करें sugars sugars ही होते है sugars आपकी body में जाके calorie ही बनेंगे तो आपको home remedy का अगर सेवन करते हैं अपनी day to day life में तो ये आपको बहुत जादा energize भी करेगी आपको fit भी रखेगी healthy भी रखेगी और आपके लिए बहुत जादा लाबदायक होने वाली है तो आज की वीडियो के लिए इतना ही फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ thanks for watching the video and see you in the next video stop अगर आपको आपके शरीर में आपके परिवार वालों को उनके शरीर में किसी भी तरीके की कोई भी समस्या हो रही है तो आप अभी नीचे दिये गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं एक well trained educated healthy professional आपसे संपर्क करेगा और आपको guide करेगा कि कैसे आप एक स्वस्त जीवन ज इन lifestyle changes को अपनाएं क्योंकि lifestyle change ही आपके जीवन में एक नई उर्जाल आ सकता है और आपकी विमारियों को खतम या कम करने में मदद कर सकता है तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ thanks for watching the video